अब बच्चो तो यह वीडियो दुबारा बन रहा है एक वीडियो बन चुका है और बन के बाई केट मिस्टेक डिलीट खो चुका है कि तो बढ़ी गुस्सा रही है बिल्कुल इक्षा नहीं कि बना हों अगर वाकर भाहीं बता रहा है हुए एक्जाम टाइम आपका नहीं होता हूं तो सिक्से में अगले दुदिन वीडियो नहीं बनाता भीरो मैंने पूरा बनाया बनाने के बाद डिलीट हो गया वो मेरी ही गलती से क्या बता है चलो खेर तो देख लो भाई यही बनाया था फिर वही चीज़े सेम बोलनी पड़ रही है तो मैंस लेवल आफ हेक्टिक शेडियूल देखो तो चलो यह मॉडल पेपर है फर्मा कोगनोसी का MCQ इसी चैनल पे 6 वीडियो पड़े हैं फर्मा कोगनोसी के MCQ फर्मा कोगनोसी बाई अवरेंसिंग डालो या प्लेलिस्ट में आप चले जाओ प्लेलिस्ट में डाउन नीचे के तरफ आप जाते जाओगे तो जहाँ पे से MCQ सुरू है हर सब्जेक के MCQ वहाँ पड़ें MCQ फर्मा कोगनोसी पड़ा है तो 6 के 6 वीडियो में सारे आपके स्लेबस के MCQ हैं ठीक हैं फर्मा कोगनोसी के ही हैं क्योंकि इसके स्लेबस में बहुत ज़्यादा चेंज हुआ नहीं है तो पिछले साल के बने हुए वो इस साल भी काम आएंगे जो पहले important था वो आज भी important है और उसी पिछले साल के base को बना के यह model paper भाई देखो अभी आपका क्या नया pattern है ठीक तो pattern जरूर चेंज हो गया है लेकिन question जी change नहीं होंगे तो question वैसे ही है तो उन्हीं 5 साल के paper को base बना के यह बनाया जा रहा है model paper देख लो इस तरह का आएगा इसमें A, B, C, 3 section होंगे जो पहले भी में बता चुका हूँ अब A में long रहेगा पहले या short रहेगा या पहले mcq रहेगा यह वही decide करते हैं objective का एक बड़ा अजीब है क्योंकि इन्होंने pattern दिया mcq में 4 option वाला भी हो सकता है fill in the blanks में कई बार dot dot रख देंगे मलब blank तो रहेगा लेकिन fill क्या करना यह नहीं बताएंगे कुछ cases में वो oblique करके 2-3 option दे देंगे उन्हीं में से fill करना है तो यह तो अच्छा हुआ अगर इस तरह देंगे कुछ बच्चे बड़ी होसियारी करते हैं च्छे के च्छे करके आ जाते हैं क्यों क्योंकि उनके दिमाग में आता एक आधा question गरबड़ हो गया हो तो जो अच्छे हैं वो च्छे आप चेक कर लो लेकिन ऐसा कभी नहीं होता आप साथ करके आ जाओ च्छे आपको करने हैं जो कंपल्सरी हैं तो जो च्छे करने हैं वही च्छे चेक किए जाएंगे सातवा करके आओगे भी नहीं होगे सेम केस है शॉट एंसर में 11 दिये जाएंगे आपकोदस करने होंगे सारे जवाब जो है सारे question तीन-तीन number के होंगे इसमें जो सबसे ज़्यादा जोर देना जो मैं start से बोल ला हूँ multiple choice पे सबसे ज़्यादा जोर देना जिसके multiple choice 20 के 20 सही हो गए वो फेल नहीं हो सकता उसकी back नहीं लग सकती यह 100% मान लो मैं नहीं कहता चलो 20 नहीं कर पा रहे हो 18 तो कर लो 18 मतलब यह 18 number fix हो गए उसका थोड़ा बहुत भी लिख्के आओगे आराम से score बन जाएगा means अच्छा number gain कर सकते हो ठीक तो यह pattern है total 80 number की marking रहेगी आपकी तो maximum marks 80 number रहेगा 3 घंटे का paper है फर्मा को अगनोसी कर रहेगा को अगनोसी का paper थोड़ा सा बड़ा रहता है इसलिए starting से बहुत ध्यान से जाना दूसरा पेजर मोबाइल electronic gadgets नहीं इस्तिमाल किये जाएंगे means लेके नहीं जाना है तो aware हो इस चीज को लेके सारे question solve करने question किसी भी सूरत में कोई question छोड़ना नहीं है ये मूल मंत्र मान लो आता है नहीं आता उससे कोई मतलब नहीं लेकिन कुल मिला के question नहीं छोड़के आना है आपको कोई तो question पे देखते हैं long answer देखो यही अभी बताया न तो बड़ा मज़ा नहीं आता दुबारा वही चीज बोलने में long answer में 6 question करने हैं आपको out of 7 तो give the botanical source chemical constituent and pharmaceutical uses of any 4 यह जो दिये हुए है nutmeg है, coriander है, sincona, digitalis, phedra यह सारी की सारी drugs most important drugs की category में आती हैं वैसे भी तो अकुल मिला के question के according इसमें से किसी 4 का पांच दी है, किसी 4 का botanical source, chemical constituent or medicinal use या pharmaceutical use लिखना है आपको ठीक, तो यह पहला question हुआ भई दूसरे question के अगर हम बात करें write a short note on history and scope of pharmacognosy, जितने भी subject हैं सबका common question एक होता है history और scope, pharmacognosy आप पढ़ रहे हो, तो इसकी history क्या है, और जो पढ़ रहे हो आगे future में इसका scope कितना है बस यही, अगर पढ़े हो तो वो लिख दो, नहीं पढ़े हो तो बना-बना के लिख दो history बहुत नहीं बना सकते, थोड़ा-बहुत आपको date वगरा मालूम होना चाहिए कहां से start हुई, कहां से की kognosy पढ़ा दो specific कोई ऐसा topic जो बिलकुल समझ में नहीं आया, थोड़ा complicated हो किसी भी subject का, उसका नाम दे दो, मैं वो पढ़ा दूँगा but पूरा subject इतना time नहीं है आज की date में आने वाले समय में जरूर मैं पढ़ाऊंगा भी और सब के सब video upload करूँगा, लेकिन अभी यह possible नहीं है, ठीक next है, write a short note on adulteration and drug evaluation तो drug adulteration और drug evaluation पर क्या लिखना है, short note लिखना है next question है write in detail about anatomical features किसका, नक्स वोमिका और डैटूरा या धतूरा का धतूरा और नक्स वोमिका का anatomical features, अब morphology तो आपने सुनी है, anatomical features में, microscopy, vascular bundles इन सब के बारे में आपको लिखना है, फिर classification of drugs of natural origin जो drugs natural origin की है, उनके classification के बारे में आपको detail में explain करना है और साथ में drug भी क्यों क्योंकि खली classification से 5 नमबर नहीं मिलने वाला, हमेशा एक चीज़ जान रखो मान लिया, कोई question है, जिसका answer दो line में आता है, और वो long में पूछ लिया, means 5 नमबर में पूछ लिया आप दो line लिखके आजाओ, तो ये संभव ही नहीं है संभव कहां पर हो सकता है, जो आप से specifically पूछा जा, chemical पूछ लिया जाए, खर, next question है, define suture, suture को define करना है, give chemical constituent and method of preparation, ठीक, फिर क्या है, chemical identification test for wool fiber, wool fiber का next है, इसी में देखो, 3 question दे दिया, how absorbent cotton wool prepared, absorbent cotton wool किस तरह से बनाया जाता है, तीन पार्ट दे दिये हैं, लेकिन ये तीन पार्ट के चक्कर में ऐसा नहीं कि चार पेज लिख डालना, short में लिखना ध्यान रहे, next है, give the biological source, chemical constituent, use of any four of the following, ऐसा फोड़िटा, ergot, lemon oil, ephedra and katechu, in drugs का, इन में से कोई चार ड्रक का biological source और chemical constituent लिखना है, इसमें specific लिखो, specific पूरा-पूरा number मिल जाएगा, ठीक है, next question है, या next section है, section B, short है, short में का, means 11 में से 10 करने, 11 question दिये रहेंगे, smartness मत दिखाना, कि हम 11 कर दे हो, गलती से हमको number ज्यादा मिल जाए, क्योंकि teacher smart ज्यादा हो गया, अगर तुमसे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक, identification test for alkaloid and terpenes, terpenes के identification test लिखने इसमें, short note on carminative, carminative में देखो number of drugs ज्यादा है, तो एक या दो drug लिख दो, वो भी short में, तो काम हो जाएगा आपका, method of preparation of ayurvedic formulation, of ayurvedic formulation किसका, चूरणा, and सिद्धा के बारे में लिखना है, next है, role of medicinal and aromatic plants, किस चीज में role, national economy, means हिंदुस्तान की economy में, यहां के जो medicinal or aromatic plant है, उनका क्या role है, और उनका किस तरह से export किया जाता है, ठीक, फिर question क्या कहता है, write a source and chemical constituent of sandalwood और lavender oil, यहां पर भी देखो एकदम specific sandalwood और lavender oil का chemical constituent और biological source लिखना है, तो ज़्यादा deep में जाने की ज़रूरत नहीं है, specific point to point लिखोगे, काम हो जाएगा, next question बोलता है, short note on quality control of crude drug, crude drug के quality control देखो question बहुत बड़ा है, लेकिन आपको brief में करके लिखना है, क्योंकि लिखने जाओगे तो इसमें वी 4-5 पन्ने भर जाएगे, तो headings ज़्यादा cover करो, content थोड़ा-थोड़ा लिखो, short note on enzymes, एक या दो enzyme के बारे में short में लिख दो, next है drugs, अंटी टर्शीव ड्रग जैसे वसाका और टोलू बालसम, तो थोड़ा सा अंटी टर्शीव क्या होता है, उसके बारे में लिख लो, टोलू बालसम और उसके बारे जीका सोस, chemical और यूज लिख दो, तो तीन-तीन लाइन में हो जाएगा, next है benjoin और वसाका, benjoin और वसाका के बारे में आपको लिखना है ठीक collection and preparation of senna and ergot ergot and senna के collection और उसकी preparation के बारे में detail में explanation देना है फिर next question है anatomical study of phenyl and clow clow और phenyl की anatomical study लिखनी है means उसकी microscope के बारे में लिखना है फिर next section आता है C C section का criteria already मैं बता चुका हूँ आपको इसमें 20 question होंगे जो एक एक number के होंगे किसी तरह की कोई negative marking नहीं है सही करोगे तो एक number मिलेगा गलत करोगे तो zero number मिलेगा तो question क्या है cocaine is used as cocaine का किस तरह use होता है in official medicine narcotic, emetic, local anesthetic या cuff suppressant तो cocaine का जो use है that is local anesthetic as a local anesthetic के तरह cocaine का इस्तेमाल करते है opium is used in medicine as opium किस तरह के medicine के लिए use होती है tranquillant या tranquillizer non-luxative या painkiller तो opium जो है ये बहुत powerful painkiller होती है तो इसका powerful painkiller के तरह इस्तेमाल होता है next question है choose the right test for identification of anthraquinone glycosides anthraquinone glycosides का identification test लिखना है liverman butcher test bond trigger test murexide या marquis test तो bond trigger test जो होता है bond trigger test ये आपका होता किसके लिए identification of anthraquinone glycoside के लिए कौन सा है bond trigger test next है which test is used identification of cardiac glycosides ये question मैंने आपके लिए छोड़ा है कुछ मेनत करो और comment करके बताओ legal, bulget, liverman या killer के लिए निए test next है mare reagent used for mare reagent किसके लिए starch glycoside, resin या alkaloids के लिए alkaloids के test के लिए mare reagent use of antitucive, antitucive drug कौन सी है kathranthus है, balsamak tolu है, neem है या mir है तो starting में हमने बताया था आपको vasaka और balsamak tolu ये दोनों कैसी drugs है antitucive drug है next question है used as a use of artemisia artemisia का क्या use है जो drug है expectorant है, stringent, antimilarial है या none है तो artemisia या artemisinin as a anti-malarial drug की तरह इस्तिमाल किया जाता है modified bond trigger test is positive for drug किस drug के लिए positive है digitalis, senna, senna pod या LOA तो ये LOA के लिए LOA drug के लिए ये positive test देता है कौन सा? modified bond trigger test satawar, very important question satawar is under the chemical class of glycoside किस तरह की chemical class का glycoside है sterol, saponin या sinogenetic या all तो ये क्या होता है saponin होता है satawar क्या? saponin glycosides है used as a diuretics option क्या है? senna, ginseng, both या gokharu तो gokharu कैसा है? as a diuretics के तरह इस्तिमाल करते हैं morphine contains morphine में किस तरह की ring होती है? antracine है, naphtacine है, finathrine है या none है तो morphine का structure अगर आप देखते हो तो उसके अंदर क्या रहती है? finathrine ring रहती है ठीक, तो presence of alluron grain is the characteristic of drug एक drug है इसको answer in one word समझ लो presence of alluron grain is the characteristic of drug बताओ बई किस drug का चाहिए, fill in the blank समझो चाहिए answer in one word समझो बताओ बई कौन सी drug है? जो जिसमें alluron grain पाया जाता है ये उस drug का characteristic feature होता है बोलो बई तो एक ड्रग का नाम सुना होगा तो एक ड्रग का नाम सुना होगा देट इस नक्सवोमिका इस ड्रग का ये characteristic feature होता है कौन सा? presence of alluron grain ठीक ध्यान रहें which system of medicine was originated from Dravidian Dravidian origin किस medicine system का है भई? युनानी या अईरुवेदा होमियोपैथी या सिद्धा तो सिद्धा जो है Dravidian origin है इसकी जो start में Tamil language में लिखी गई थी किसमें? Tamil language में ठीक है? which system of medicine believe in like, cure like होमियोपैथिक को ही बोलते हैं क्या? like, cure like ठीक है? means बीमारी का इलाज अच्छे तरीके से जिसको क्या है उसी को क्या बोलते है? like, cure like तो युनानी या अईरुवेदी होमियोपैथिक सिद्धा तो क्या है? होमियोपैथिक option correct है lay and park क्या है भई? asawa, boutica, avleha या none avleha is avleha is leha and park common name of kathrynthas kathrynthas का common name क्या भई है? kathrynthas क्या? देखते होगे गाउं में बोलते हैं सदा बाहर का पेड़ है या बारामासी पेड़ है कहीं कहीं बोलते हैं तो इसको पेरी विंकल भी बोलते हैं बारामासी भी बोलते हैं तो इस सारे के सारे ओप्षन सही हैं इसकी ठीक है? तो सारे के सारे ओप्षन ठीक है another name of pedaleum murex pedaleum murex क्या भई? another name किसका है? छोटा गोखरू, पुनर्नवा, बड़ा गोखरू या नन तो pedaleum murex जो है ये बड़ा गोखरू का दूसरा नाम होता है, किसका? बड़े गोखरू का दूसरा नाम होता है, pedaleum murex next है family of छोटा गोखरू छोटा गोखरू की family कौन सी है? pedaleacy, nictagenacy gyagophilacy या नन तो gyagophilacy is the family of छोटा गोखरू next है gambier is another name of gambier किसका दूसरा नाम भई? पेल कटैचू, वसाका, माला बार नट या नन तो पेल कटैचू को ही gambier बोलते हैं, ठीक? पेल कटैचू और black कटैचू ध्यान रखना next है another name of माला बार नट फिर बात करो फिर अधा टोडा वैसिका एंड वसाका ठीक है? इन दोनों को क्या मोलते हैं माला बार नट तो इस तरह से आपका ये पूरा मल्ट क्या हो गया? एक आपका model paper और mcq के लिए mcq फर फर्मो को गुनोसी को refer कर सकते हो के बाई